हिन्दू धर्म में एकादशी का बहुत महत्व है, जो साल भर में 24 बार आती है। ekadashi व्रत को करने के बाद और कोई पूजा करने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन इन सब में श्रावण मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी खास मानी जाती है। इसे कामिका एकादशी या पावित्रा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस बार यह एकादशी 16 जुलाई यानी गुरुवार को मनाई जाएगी। धार्मिक मान्यता है कि कामिका एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करना अत्यंत फलदायी होता है। इस व्रत से अश्वमेघ यज्ञ के समान मिलने वाला फल प्राप्त होता है। वहीं kamika ekadashi की कथा सुनने मात्र से ही यज्ञ करने के समान फल प्राप्त होता है। इस व्रत के प्रभाव से व्रती के सारे बिगड़े काम बन जाते हैं। इस व्रत से विवाह में अड़चन, संतान और धन की समस्या से मुक्ति मिलती है। भगवान विष्णु के आराध्य देव भगवान शिव हैं और भगवान शिव के आराध्य देव भगवान विष्णु हैं। सावन मास में एकादशी का आना विशेष संयोग है। साथ ही एकादशी के दिन अमृत काल भी लग रहा है। शास्त्रों में बताया गया है कि जो भी भक्त सच्चे मन से सावन मास में भगवान नारायण की पूजा करता है, उसको बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। पुरातन ग्रंथों में वर्णित मिलता है कि भगवान कृष्ण ने कामिका एकादशी के बारे में धर्मराज युधिष्ठिर को बताया था कि इस एकादशी का व्रत रखने से वाजपेयी यज्ञ के बराबर फल की प्राप्ति होती है। कामिका ekadashi व्रत का तीन दिन का नियम होता है। इस एकादशी के व्रत की विधि दसवीं से ही शुरू हो जाती है। ऐसे में दसवीं एकादशी और द्वादशी को कामिका एकादशी के नियमों का पालन होता है। इस व्रत के दौरान यानी तीन दिनों तक मांस और मदिरा का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। तीन दिनों तक जातकों को चावल भी नहीं खाने चाहिए। इसके साथ ही लहसुन, प्याज और मसूर की दाल का सेवन भी नहीं किया जाना चाहिए। जातक को वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए। DNX TV में हम सभी एकादशियों के बारे में आपको जानकारी देते हैं। धर्म कर्म से जुड़ी और भी जानकारियों के लिए हमारे साथ बने रहिए।